नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस YouTube channel study with Ravi पर। प्यारे साथियों, आज के इस लेक्चर्स में हम लोग बात करने वाले हैं class 12th Hindi का चैप्टर नंबर दो, उसने कहा था का most important VVI objective questions जो कि आपके बिहार बोर्ड एग्जाम 2025 में 100% पूछे जाएंगे। स्टार्ट करते हैं पहला नंबर सवाल से। क्या है क्वेश्चन, जरा ध्यान देंगे कि उसने कहा था कहानी का नायक है, बताइएगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार पूछा गया सवाल है। उसने कहा था कहानी का नायक बताइए कौन है, लहना सिंह है, बोधा सिंह है, वजीरा सिंह या हजारा सिंह। चार ऑप्शन कुछ इसी प्रकार से प्यारे साथियों आपको एग्जाम हॉल में भी देखने को मिलेगा, जो कि आपके लिए काफ़ी ज़्यादा रामबाण साबित होगा और ऐसे प्रश्न हंड्रेड परसेंट आपसे पूछे जाएंगे। तो बताने का आप लोग प्रयास कीजिएगा कि उसने कहा था कहानी का नायक बताइएगा। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जी हाँ दोस्तों, तो उसने कहा था कहानी का नायक जो है option number A Lahna Singh, बिल्कुल इस प्रश्न का राइट आंसर है option number A. Next question की ओर बढ़ते हैं तो ये रहा आपके सामने विद्यालय का संधि विच्छेद है। विद्यालय का संधि विच्छेद बताइएगा, विद्या जोड़ लय या विद्या जोड़ आलय या विद्या जोड़ अलय या विद्या जोड़ आलय, बताइएगा। चार ऑप्शंस आपके स्क्रीन के सामने हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, विद्यालय का संधि विच्छेद आपको बताना है। दूसरा नंबर क्वेश्चन का जवाब क्या होगा, विद्या जोड़ आलय, जो कि ऑप्शन नंबर बी में है। उम्मीद है कि सभी का ऑप्शन नंबर बी आ रहा होगा और बिल्कुल इस प्रश्न का राइट ऑप्शन नंबर बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तीसरा नंबर सवाल ये रहा, घुटने टेकना मुहावरे का अर्थ बताइएगा। जी हाँ साथियों, घुटने टेकना मुहावरे का अर्थ क्या होगा जरा बताने का प्रयास कीजिएगा। फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए, आज के इस लाइव क्लास में जुड़ जाइए और फटाफट से शेयर करने का भी प्रयास करिएगा। तो घुटने टेकना मुहावरे का जो अर्थ होता है वो क्या होता है, सिंपल सी बात है, हार मानना, यानी घुटने टेक दिया। कहते हैं ना कि घुटना टेक दिया मतलब क्या हुआ, हार मान लिया। ऑप्शन नंबर क्या होगा, ए यहाँ पे राइट आंसर होगा। और ये जो क्वेश्चन है 2025 के लिए काफ़ी ज़्यादा रामबाण साबित होगा। तो सुपर फास्ट क्लास है ये, इसमें हम रुकते बिल्कुल भी नहीं है, कमेंट बिल्कुल भी सीन नहीं करते हैं, सिर्फ और सिर्फ क्वेश्चंस और आंसर के बारे में बात करते हैं, जो कि आपके लिए काफ़ी ज़्यादा रामबाण होता है। चार नंबर क्वेश्चन की ओर चलते हैं। संपूर्ण क्रांति के रचनाकार बताइएगा। संपूर्ण क्रांति के रचनाकार बताने का प्रयास करें। कमेंट बॉक्स में सभी का कमेंट आना चाहिए, हम देखें या ना देखें लेकिन कमेंट बॉक्स में आपका आंसर आना चाहिए जो कि राइट होगा और आपका यहाँ पे पता भी चलेगा कि आप कितना अच्छा से तैयारी कर रहे हैं। तो संपूर्ण क्रांति के जो रचनाकार है प्यारे बच्चों, चार नंबर क्वेश्चन का जवाब क्या आ रहा है यहाँ पे जयप्रकाश नारायण। इन्होंने ही छात्र आंदोलन का नेतृत्व करते हुए संपूर्ण क्रांति वाला भाषण जो है, ये क्या है, एक प्रकार का भाषण है, संपूर्ण क्रांति वाला भाषण यहाँ पे पटना में दिया था, याद रखेंगे पाँच जून उन्नीस सौ चौहत्तर को। कब दिए थे यहाँ पे, पाँच जून उन्नीस सौ चौहत्तर, याद रखेंगे। ये भी क्वेश्चंस आपसे रामबाण पूछे जाते हैं जो कि आगे भी देखने को मिल सकता है। उदंड का विलोम है, पांच नंबर क्वेश्चन है, उदंड का विलोम बताइए, विनम्र, खोंखार, कठोर या कर्कश। उदंड, उदंड का मतलब क्या होता है प्यारे साथियों, यहाँ पे बताने का प्रयास करेंगे। क्वेश्चंस नंबर आपके सामने है, पांच नंबर सवाल है, क्या है यहाँ पे पांच नंबर सवाल है, देखेंगे जरा ध्यानपूर्वक देखेंगे तो ये पांच नंबर क्वेश्चन है, उदंड का विलोम आपसे पूछा जा रहा है, तो याद रखिए उदंड का क्या होता है, विनम्र। उदंड मतलब होता है क्या, थोड़ा थोड़ा खटपटा टाइप का, जो कि और विनम्र में क्या होता है मतलब एकदम सीधा साधा शांत स्वभाव का। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं तो कारक के कितने भेद होते हैं? काफ़ी छोटा क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा, इसकी क्वालिटी थोड़ी डाउन हो गई थी। तो कारक के कितने भेद होते हैं? कारक जो होते हैं टोटल कितने होते हैं? आठ प्रकार के होते हैं, जो कि इसका आंसर भी इसमें डाला गया है ताकि आपको बिल्कुल देखने में दिक्कत ना हो। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं तो यह नया माल है, इस वाक्य में नया शब्द बताइएगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए, स्टार मार्क सवाल है और हंड्रेड परसेंट ऐसे ऐसे क्वेश्चन जो है आपके दो हज़ार पच्चीस में हंड्रेड परसेंट प्यारे साथियों देखने को मिलेगा, जो कि एम वी वी आई है। क्या है साथियों, ये एम वी वी आई सवाल है, याद रखें। तो नया, यह नया माल है, इस वाक्य में जो है नया शब्द है बताइएगा। संज्ञा है, सर्वनाम है, विशेषण है या क्रिया है, बताने का प्रयास करिए। क्वेश्चंस का आंसर फटाफट से आना चाहिए। यह नया माल है, इस वाक्य में नया शब्द बताने का प्रयास करिए, बिल्कुल भी नहीं रुकेंगे और विशेषण बढ़ा के आगे की ओर हम लोग बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, फिर से थोड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन से ध्यान देंगे। जिसने वन मिनट, जिसने गुरु से दीक्षा ली हो उसके लिए एक शब्द में क्या कहते हैं, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं बताइएगा। जिसने गुरु से दीक्षा ली हो उसको एक शब्द में क्या कहते हैं, दीक्षित कहते हैं। ऑप्शन नंबर क्या होगा, ए इस प्रश्न का बिल्कुल राइट आंसर होगा। अगला है कि शिव का उपासक कहलाता है, शिव का उपासक क्या कहलाता है, तो शिव का उपासक शैव कहलाता है। याद रखिए option number B correct answer होगा, शैव। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा कि धनहीन शब्द कौन सा समास है, तो धनहीन शब्द प्यारे साथियों यहाँ पे कौन सा है, तत्पुरुष समास है। कौन सा है, तत्पुरुष समास है। ऑप्शन नंबर क्या होगा यहाँ पे, ए राइट आंसर होगा। चतुराई में कौन सा प्रत्यय है, चतुराई में प्यारे साथियों कौन सा प्रत्यय है बताइएगा। जी हाँ, चतुराई में कौन सा है, आई। यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल इस प्रश्न का राइट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर डी। चतुराई में कौन सा प्रत्यय है, तो आई है। अगला सवाल ये रहा, ये सुक्ति शब्द का संधि विच्छेद बताइए। तो सुक्ति का जो संधि विच्छेद होता है राइट क्या होगा, ये सूज और उक्ति, जो कि ऑप्शन नंबर बी में है सुक्ति का। अगला सवाल ये रहा, अग्नि शब्द का पर्यायवाची शब्द बताइएगा। तो अग्नि शब्द का प्यारा साथियों क्या होता है, पावक होता है, जो कि सभी को पता होगा। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर सी पावक। अगला सवाल ये रहा, सूरसागर के कवि है, सूरसागर के कवि बताइएगा। पंद्रह नंबर सवाल का जवाब बताइएगा। तो सूरदास, जी हाँ, सूर से सूर और सूर से सूरदास, जो कि ऑप्शन नंबर आपके बी में है, सूरसागर के कवि। अगला सवाल ये रहा कि पंचवटी कौन सा समास है, सोलह नंबर क्वेश्चन बताइएगा। पंचवटी प्यारे साथियों कौन सा समास है, तो बिल्कुल यहाँ पे द्विगु समास है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट आंसर होगा। खून पसीना एक करना मुहावरे का अर्थ बताइएगा। सत्रह नंबर क्वेश्चन का जवाब जो है कमेंट जो है आंसर आना चाहिए फटाफट से। खून पसीना एक करना का मतलब क्या होता है, अपने आप को यहाँ पे बहुत परिश्रमी करना। ऑप्शन नंबर क्या होगा यहाँ पे बी इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। मलयज की रचना नहीं है, अठारह नंबर क्वेश्चन का जवाब बताइएगा। मलयज की रचना नहीं है, तो बिल्कुल न आने वाला कल, सदियों का संताप यहाँ पे बलकत तो तीनों का तीनों है, बट यहाँ पे नहीं पूछा गया। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर होगा, इनमें से कोई नहीं। और ये रहा उप, उपवास में कौन सा उपसर्ग है, तो उपवास में जो है प्यारे साथियों यहाँ पे कौन है, उप उपसर्ग है। कौन है, उप उपसर्ग है, जो कि सभी को उम्मीद है कि आता होगा। आकार यहाँ पे साकार का विलोम बताइए, साकार का विलोम आपको बताना है, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और ऐसे क्वेश्चंस आपके बिहार बोर्ड एग्जाम 2025 में देखने को मिलेगा, जो कि रामबाण इस चैप्टर के लिए है। साकार का विलोम आपसे पूछा गया है, काफ़ी यहाँ पे टाइम लगा है इस प्रकार के पीपीटी को बनाने में, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डाला गया है, तो आपका भी फर्ज बनता है कि लाइक सब्सक्राइब और शेयर करने का। तो बताइएगा कि साकार का विलोम क्या होगा। साकार का विलोम जो होगा यहाँ पे निराकार, ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न का हंड्रेड परसेंट राइट आंसर होगा। उदय प्रकाश का जन्म कब हुआ था? इक्कीस नंबर क्वेश्चन का जवाब बताइएगा। तो उदय प्रकाश का जन्म जो है प्यारे साथियों उन्नीस सौ बावन में हुआ था। कब हुआ था? उन्नीस सौ बावन में। चलिए अगला सवाल की ओर चलते हैं। तो ये रहा आपके स्क्रीन के सामने तिरिच किस प्रकार की रचना है। प्यारे साथियों बाईस नंबर क्वेश्चन का जवाब बताइएगा। तिरिच जो है ये किस प्रकार की रचना है? जी हाँ, बाईस नंबर सवाल का जवाब आधुनिक त्रासदी है, जो कि ऑप्शन नंबर ए में है, आधुनिक त्रासदी, याद रखेंगे। अगला नंबर क्वेश्चन है कि मोहन राकेश के बचपन का नाम क्या था? मोहन राकेश के जो बचपन का नाम था वो क्या था? बिल्कुल मोहन राकेश है, यहाँ पे देखें, देखेंगे ध्यान से, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये मदन मोहन मुगलानी जो है मोहन राकेश के क्या थे? बचपन के नाम थे। ये रहा कवि रघुवीर सहाय के पिता का नाम बताइएगा। तो रघुवीर सहाय के पिता का जो नाम था वो क्या था? हरदेव सहाय। और आज का ये रहा आपके सामने last question super fast class का, प्राकृतिक वर्णन से संबंधित कविता कौन सी है? तो प्रकृति, प्राकृतिक वर्णन से जो है ये कौन सी है? उषा है, याद रखेंगे, जिसमें भोर का वर्णन किया गया, यानी सुबह का वर्णन आपसे किया गया है। किसका? सुबह का वर्णन किया गया है। तो बिल्कुल आप लोग भी सुबह का इंतजार न करें और आज ही इस क्लास को दोबारा देख ले ताकि आपका एक एक क्वेश्चन तैयार हो जाए और 2025 के लिए आप बिल्कुल रेडी हो जाए इस चैप्टर के लिए। तो आज का ये क्लास कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताएंगे, साथ ही साथ शेयर करेंगे, लाइक सब्सक्राइब जरूर करना आपका बनता है ये, तो फटाफट से कर दे लाइक सब्सक्राइब शेयर और चैनल को और नोटिफिकेशन को ऑन कर ले। तो आज की क्लास में इतना ही, मिलते हैं फिर से अगले क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद एंड जय Bharat, bye bye and take care.